आंवला सेहत के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। हालांकि बच्चे इसे खाने में आनाकानी करते हैं, तो ऐसे में अगर आप चाहते हैं कि बच्चे भी आंवले को खाएं तो आप इस तरीके से बहुत ही सेहतमंद और स्वादिष्ट आंवला कैंडी तैयार कर सकती हैं झटपट, बहुत ही कम समय में। तो अगर आप मेरे चैनल Rashmi's Food Corner में पहली बार विजिट कर रहे हैं और मेरी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आपको मेरी आने वाली रेसिपीज़ की नोटिफिकेशंस मिलती रहेंगी। तो अंत तक जुड़े रहिएगा। चलिए झटपट से कैंडी तैयार करते हैं। तो यहाँ पर मैंने लिए हैं 8 से 10 आंवले। इन आंवलों को अच्छे तरीके से धोकर मैं डीप फ्रीज़र में ओवरनाइट के लिए रख देने वाली हूँ। तो रात भर इन्हें डीप फ्रीज़र में हम रख देंगे और नेक्स्ट मॉर्निंग ये देखिए मैंने आंवले फ्रिज में से बाहर निकाले, फ्रिज नहीं फ्रीज़र में से बाहर निकाले, तो ये बिल्कुल पत्थर की तरह कड़े हो चुके हैं। आप आवाज़ से अंदाज़ा लगा पा रहे हैं कि बिल्कुल सख्त हो चुके हैं। तो इनको हम 2-3 घंटे यूं ही छोड़ देंगे ताकि ये नरम पड़ जाएं, सॉफ्ट हो जाएं। तो यहाँ पर इनको मैंने 2 से 3 घंटे छोड़ दिया था, धूप में भी थोड़ी देर रख दिया था जिससे कि जल्दी से जल्दी ये सॉफ्ट हो जाए। देखिए बिल्कुल गुलाब जामुन की तरह सॉफ्ट हो जाते हैं, उबले हुए आलू की तरह, और बिल्कुल उबले हुए आलू की तरह ही ये छीले भी जा सकते हैं। तो मैं इस तरीके से छील के आंवला कैंडी बनाऊंगी। अगर आप चाहें तो बिना छीले भी बना सकते हैं, पर छीलने से ना क्या होता है कि ये बहुत ही साफ़ सुथरे से दिखते हैं, इनके ऊपर का जो छिलका जो मटमैला सा रहता है ना वो निकल जाता है। तो काफ़ी सुंदर सी खूबसूरत सी दिखती है कैंडीज़। तो ये देखिए आलू की तरह इसको मैंने छील लिया है और ये इतने सॉफ्ट हो चुके हैं ना कि बहुत आसानी से इसकी कलियां बाहर निकाली जा सकती हैं। ये देखिए इस तरीके से मैं इसकी कली बाहर निकाल ले रही हूँ। तो इसमें उबालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी हमको, इससे इसके जो पोषक तत्व हैं वो भी ख़त्म नहीं होंगे। तो बिना उबाले ये कैंडी बनकर तैयार होती है और बहुत आसानी से बन जाती है। देखिए इस तरीके से मैंने इसके कलियाँ निकाल ली हैं। और अगर आप चाहें ना तो इसके छिलके को ना छीलें, वो भी एक तरीका है, पर इसमें ना कली निकालने में थोड़ा सा दिक्कत होती है। ये देखिए मैंने एक तरफ से चीरा लगाया है और दूसरी तरफ से इसकी कलियां मैं निकालते चली जा रही हूँ। तो अगर आपको इसका छिलका नहीं निकालना है तो आप इस तरीके से भी कलियां इसकी निकाल सकते हैं। बहुत सॉफ्ट हो चुका है ना तो बहुत आसानी से इसकी कली निकल जाती है। तो मैंने आपको दोनों तरीके बता दिए हैं, ये आपके ऊपर है कि आपको किस तरीके से बनाना है। और यहाँ पर ये देखिए मैं एक और आंवला आपको कट करके दिखा रही हूँ। पहले इसको छील लेंगे, उसके बाद बहुत आसानी से इसकी कली निकल जाएंगी। तो आंवला सारे मौसम में खाना चाहिए, पर सर्दियों में सबसे ज़्यादा आता है। तो सर्दियों में ना पूरे साल भर के लिए इंतज़ाम करके रख लेना चाहिए, चाहे आप अचार बना के रख लें, चाहे आप कैंडी बना के रख लें, चाहे जैम, चाहे मुरब्बा। मैंने बहुत ढेर सारी रेसिपीज़ डाली हैं दोस्तों अपने चैनल पे आंवले की, उन्हें ज़रूर जाके देखिएगा। आपने सभी रेसिपी को बहुत पसंद भी किया है, इसे भी ज़रूर से अपना प्यार दीजिएगा। बहुत आसान कैंडी रेसिपी है और गज़ब की स्वादिष्ट बनती है, बहुत टेस्टी लगती है, बच्चे भी बड़े भी सभी इसको बहुत चाव से खाते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से बहुत आसानी से इसके सारी कलियों को हम बाहर निकाल लेंगे। ये देखिए कितनी सुंदर गोरी गोरी सी दिखती है ना कलियां। अगर इसके छिलके निकाल के हम इस तरीके से कैंडी बनाते हैं तो बहुत साफ सुथरी दिखती हैं।
और इनको अब थोड़ा सा फैला के ना हम आधे घंटे के लिए पंखे की हवा में रख देंगे, वो भी अगर रखना चाहें तो, लेकिन मैंने इसको आधे घंटे के लिए पंखे की हवा में रख दिया था। इसमें धूप की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। अब इसमें हम मिलाएंगे आधा कप चीनी। पर आधा कप चीनी में से मैं दो तीन चम्मच बचा ले रही हूँ, या लगभग दो चम्मच मैंने बचा ली है चीनी को। आप यहाँ पे गुड़ की जो शक्कर आती है वो भी डाल सकते हैं। पिसी हुई चीनी मैंने मिलाई है। अगर आप साबुत चीनी मिलाते हैं, चीनी के दाने मिलाते हैं ना, तो इसको ज़्यादा देर तक, थोड़ी देर तक के लिए रखना पड़ेगा आपको मेल्ट होने के लिए। तो मैंने पिसी हुई चीनी मिलाई है। इसको बस मैं मिक्स करके दस मिनट के लिए छोड़ दूंगी। तो दस मिनट में ही ये चीनी आंवले के साथ में ना पानी छोड़ देगी, मेल्ट हो जाएगी। तो ढक के मैं इसको दस मिनट के लिए छोड़ती हूँ। पर अगर साबुत दाने वाली चीनी मिलाएंगे तो उसको कम से कम आधा एक घंटे के लिए छोड़ना पड़ेगा आपको। तो ये देखिए दस मिनट में ही चीनी पसीज गई है, अच्छे तरीके से मेल्ट सी हो गई है। और अब इसको हम माइक्रोवेव में हाई पावर पर एक मिनट के लिए माइक्रोवेव कर लेंगे। तो ध्यान दीजिएगा, हाई पावर करिएगा और एक मिनट के लिए माइक्रोवेव करेंगे। तो एक मिनट के बाद देखिए अच्छे से चीनी ने पानी छोड़ दिया है आंवले के साथ मिक्स होके। और इसको एक बार उलट पुलट करेंगे, ऊपर से नीचे करेंगे। उसके बाद फिर से थर्टी सेकंड्स के लिए इसको हाई पावर पे माइक्रोवेव करेंगे। तो और काफ़ी हद तक मेल्ट हो चुकी है चीनी। बस ये प्रोसेस हमको थर्टी थर्टी सेकेंड्स का बार बार दोहराना है, तब तक जब तक कि ये जो शुगर का जो पानी है ये पूरे तरीके से सूख ना जाए। तो इस प्रोसेस में चार से पाँच मिनट लगते हैं। बार बार मैंने हर थर्टी थर्टी सेकेंड्स के लिए इसको माइक्रोवेव किया है, लेकिन हर बार इसको अलट पलट करते चले जाना है। उसके बाद इसको ठंडा कर लिया है। ठंडा करके इसके ऊपर से हम शुगर पाउडर मिला देंगे, जिससे कि ये कैंडीज़ जो है वो चिपके नहीं। पर ध्यान दीजिएगा, अगर आपके यहाँ पे जो वेदर है वो उसमें मॉइस्चर ज़्यादा है तो ये फिर से चिपचिपी हो सकती हैं।
तो अगर आप चाहें तो शुगर मिलाने के पहले या शुगर पाउडर मिलाने के पहले इन्हें धूप में कुछ घंटों के लिए रख सकते हैं। पर ये Instant Amla Candy है तो आप इन्हें इंस्टेंट बनाइए, दस पंद्रह दिन चलाइए, दस पंद्रह दिन आराम से चल जाती है। उसके बाद दोबारा बना लीजिए। सर्दियों सर्दियाँ तो इस तरीके से बना सकते हैं। पर साल भर के स्टोर करने के लिए मैंने आपके साथ में रेसिपी शेयर की हुई है, उन्हें ज़रूर जाके देखिएगा। तो रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक तो ज़रूर से कर दीजिएगा। बहुत सॉफ्ट और जूसी कैंडीज बनकर तैयार हुई हैं। फिर मिलते हैं मेरी अगली और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।